नमस्कार मित्रों, दशा माता का व्रत कब है, दशा माता का डोरा कब लें, कैसे लें, किस प्रकार बनाएं और कब इसे खोला जाता है, कब बांधा जाता है, संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में हम लेकर आए हैं। दशा माता का डोरा, दश, दशा माता का व्रत चैत्र मास के कृष्ण पक्ष की दशमी को रखा जाता है। इस बार चैत्र मास के कृष्ण पक्ष की दशमी जो कि 4 अप्रैल 2024 को है। 4 अप्रैल 2024 को दशा माता का व्रत किया जाएगा और इस दिन नल दमयंती की कथा सुनी जाती है, पीपल वृक्ष की परिक्रमा की जाती है, पीपल के वृक्ष की नीचे ही डोरा लिया जाता है। डोरा लेने के लिए इस दिन 10 तार का, 10 गांठों का हल्दी से रंग कर डोरा बनाया जाता है और इस डोरे को पीपल के वृक्ष के नीचे रखकर पूजा की जाती है। यदि पीपल का वृक्ष नहीं है तो आप 10 पीपल के पत्ते पहले दिन ही मंगवा कर रख लीजिए और पीपल के पत्ते पर माता की हल्दी से आकृति बना लीजिए दशा माता की और उनकी विधिवत पूजा करें। माता को रोली सिंदूर लगाएं, अक्षर चढ़ाएं, भोग लगाएं। भोग में आप मीठा कुछ भी हलवा पूरी बना सकते हैं। उसके बाद वहीं पर बैठकर नल दमयंती की कथा सुन लीजिए और वहीं पर बैठकर 10 तार का डोरा बनाएं, 10 गांठों का, और उसे हल्दी की गांठ को पानी में घोलकर रंग लीजिए पीले रंग का और उसको पूजा में रखें। वहीं पर गेहूं के 10 दाने हाथ में लेकर नल दमयंती की कथा सुने। कथा सुनने के बाद इस डोरे को आप अपने गले में धारण करें। इस डोरे को धारण करने से घर की दशा सुधरती है, घर में आर्थिक स्थिति मजबूत होती है, यदि किसी तरह की परेशानी है वो दूर होती है और घर की दशा एक साल के भीतर ही बहुत अच्छी हो जाती है, घर में धन संपदा बढ़ती है। मित्रों, दशा माता का डोरा लेना बहुत ही शुभ होता है और इस व्रत को आजीवन किया जाता है, कभी भी इस व्रत का उद्यापन नहीं होता। यदि आपको किसी वजह से व्रत नहीं कर पा रहे हैं तो यह व्रत आप किसी को दे सकते हैं, जैसे सास अपनी बहू को दे सकती हैं और सास की जगह पर बहू उस व्रत को हर वर्ष कर सकते हैं। अब मित्रों, बात आती है इस डोरे को कब तक पहनना है। मित्रों, इस डोरे को आपको वैशाख मास के शुक्ल पक्ष में किसी भी अच्छे दिन खोल खोलना होता है। खोलकर आप इसे किसी डब्बी में बंद कर लीजिए और अपने धन स्थान पर रख लीजिए। जब अगले वर्ष आप लेंगे दशा माता का डोरा तो इस वाले डोरे को आप जल प्रवाहित कर दीजिए, पुराने डोरे को, इस तरह से मित्रों दशा माता का व्रत किया जाता है। व्रत वाले दिन बिना नमक का भोजन करना होता है और एक समय ही गेहूँ के आटे से बने हुए किसी भी भोजन को आप ग्रहण कर सकते हैं। तो मित्रों, इस बार दशा माता का व्रत 4 अप्रैल 2024 को किया जाएगा। पीपल के वृक्ष के नीचे आप जाकर पूजा करें। यदि पीपल का वृक्ष नहीं है तो आप बिना पीपल के वृक्ष के भी पीपल के पत्तों को आप पूजा में रखकर पीपल के पत्ते के ऊपर ही एक आकृति बना लीजिए हल्दी से और माँ का ध्यान करके वहीं पर बैठकर अपने घर के पूजा स्थल पर आप पूजा कर सकते हैं और डोरा ले सकते हैं। आपको डोरे और व्रत से संबंधित यह सारी जानकारी अच्छी लगी है तो आप सभी कहानियों के लिए, कथाओं के लिए हमारे चैनल पर जा सकते हैं। दशा माता के गहने कैसे बनाए जाते हैं उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ पर जाकर आप देख सकते हैं। और नल दमयंती की प्रसिद्ध कहानी का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहाँ पर जाकर सुन सकते हैं। तो मित्रों, हमारी तरफ से आप सभी को जय माता की। दोस्तों, अगर अच्छी लगी है आपको यह सब बातें तो आप कमेंट बॉक्स में जय माता की अवश्य लिखें।